तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो आपका स्वागत है यहाँ पे एपिसोड नंबर तीन में। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नीचे comment भी कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक comment मुझे बहुत ज़्यादा ही मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए 40 comment कर दीजिएगा। अगर आप 40 comment करते हो तो अगली वीडियो जल्दी आएगी। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में यहाँ पे जो रोज़ होती है वो बोल रही होती है कि जल्दी करो, तुम मुझे बताओ कि आखिरकार तुम इंसान हो कि डेमन हो। तभी जो सोल्जर होते हैं वो आ रहे होते हैं। तो ये रे को बोलती कि तुम यहाँ पे बिल्कुल भी मत हिलना। तो रे बोलता है ठीक है। जिसके बाद रे जो होता है टाइम मैजिक का इस्तेमाल करता है और यहाँ पे रोज नहीं हिल पा रही होती है। और ये जो होता है सैनिक के पास जाता है और उनके ऊपर हमला करता है, उनको गायब कर देता है। तभी एक बहुत बड़ा जो सैनिक होता है वो आ जाता है, लेकिन यहाँ पे जो रे होता है वो अपने ग्रेविटी मैजिक का इस्तेमाल करता है और यहाँ पे इसको जो है नीचे झुका देता है। लेकिन ग्रेविटी मैजिक का प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है तो यहाँ पे सैनिक नीचे गिर रहा होता है, लेकिन रे उसको बचा लेता है। तभी रोज बोलती कि आखिरकार इसने उसको बचाया क्यों? तो रोज बोलती कि आखिरकार तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो? तो ये बोलता है कि लगता है कि तुमको मैंने अपने बारे में बताया नहीं, असल में मेरा नाम रे है और मैं यहाँ पे सेवन जो डेमन आर्मी है उसका जो है कैप्टन हूँ। अगर मैं एक इंसान होता तो आखिरकार मैं एक डेमन आर्मी का कैप्टन कैसे होता? अब तुम मुझे ये बताओ कि आखिरकार तुमने मुझे मारने के लिए बंदा भेजा था कि नहीं भेजा था? लेकिन यहाँ पे ये बोलती कि मैं कुछ भी नहीं बताऊंगी, भले तुम मेरी जान ले लो। जिसके बाद जो रे होता है वो रोज के बहुत ज्यादा पास चला जाता है और वो माइंड रीडिंग मैजिक का इस्तेमाल करता है। तभी जो डेमन लड़की होती है वो रे को देख रही होती है और ये बोलती कि आखिरकार तुम क्या कर रहे हो ये देखो, अगर तुम यहाँ पे किसी लड़की के पास जाओगे तो वो लड़की मैं होंगी। लेकिन यहाँ पे रे बिल्कुल भी इसकी बात नहीं सुनता और ये बोलते कि चलो चलते हैं यहाँ से। तो यहाँ पे जो लड़की होती है ये बोलती है क्या तुम मुझे यहाँ पे इग्नोर कर रहे हो, हम दोनों यहाँ मिलके दिखाएंगे ह्यूमंस को कि हम दोनों कितना ज़्यादा प्यार करते हैं। तो रे बोलते कि तुम अपनी बकवास को बंद करो और ये यहाँ से जा रहा होता है। तभी रोज बोलती कि तुम तो मुझे हराने आए थे, आखिरकार तुम मुझे छोड़ के क्यों जा रहे हो? तो रे बोलता कि नहीं ऐसी बात नहीं है, और वैसे मैं तुम्हारा दुश्मन हूँ तो मैं यहाँ पे तुम्हें एक सलाह देना चाहता हूँ कि तुम अपने आप पे ज़्यादा जो है फोर्स मत डालो। देखो भले ही तुम हार गई हो लेकिन यहाँ पे डिपेंड करता है कि तुम हारने के बाद क्या करती हो। तभी डेमन गर्ल बोलती क्यों ना हम घर जाने से पहले यहाँ पे रिलैक्स करें, वैसे भी हमारे सिवा यहाँ पे कोई भी नहीं है। तो यहाँ पे रे बोलते कि नहीं मुझे घर जाके रिलैक्स करना है। जिसके बाद रे महल में आ जाता है। सैता जो है इसका welcome करती है। रे यहाँ पे सैता को जो चावल होता है वो देता है। सैता बोलती कि आखिरकार ये सब क्या है, ये सफ़ेद वाइट सी चीज़ें क्या हैं? तो ये बोलते कि मैं टैक्स कलेक्ट करने गया था तब मुझे मिले थे, इनको जो है राइस कहते हैं। तुमको मैंने बताया था कि मैं अविसना जो टाउन है वहाँ पे जो है जा रहा हूँ टैक्स कलेक्ट करने के लिए। तब मैं वहाँ पहुँचा तो मैं देखा कि यहाँ पे जो क्रॉप की फसल है वो जो बहुत ज़्यादा अच्छी हो रही है और उनकी जो फसलें है वो पहले से ज़्यादा उग रही हैं। इसका मतलब हमें जो अब फार्मर की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमारे पास फूड ज़्यादा ही होगा और ना ही हमें खाने की चिंता करनी पड़ेगी। और इसका मतलब जो बंदे फार्मर बनने वाले थे वो यहाँ पे अब ब्लैक स्मिथ बनेंगे और हमारे लिए हथियार बनाएंगे और हमारी जो कंट्री है वो रिच हो जाएगी। तो अब तुम्हें समझ आया कि आखिरकार यहाँ पे मैं क्या कहना चाहता हूँ। लेकिन यहाँ पे सैता बिल्कुल जो होती है पागल हो चुकी होती है और सारी बातें उसके सर के ऊपर से गई होती है। तो रे बोलते कि देखो जितना टैक्स होगा उतना हमें खाने को मिलेगा।
हैं।
तो ये बोलती कि मैं समझ गई। जिसके बाद यहाँ पे हम देखते कि बहुत सारे डेमन खड़े होते हैं।
तभी
तभी जो पिग्गी होता है ये बोलते हैं कि आखिरकार आपने इन सभी को क्यों बुलाया है। तो रे बोलते हैं कि तुमको पता चल जाएगा। जिसके बाद रे कहता है कि मुझे याद आया कि यहाँ पे जब मैं फील्ड के अंदर था तो मुझ पे किसी ने हमला किया था, लेकिन यहाँ पे जो वाइट कैनाइट थे वो ये हमला नहीं कर सकते हैं। तो इसका एक ही मतलब निकलता है कि हमारी आर्मी के अंदर कोई जासूस है और ये माइंड रीडिंग स्किल का इस्तेमाल करता है।
हैं।
तभी ये गोबलिंग यहाँ पे डर रहा होता है और ये बोलता है कहीं उसको मेरे बारे में पता चल जाए। तभी रे इसके सामने आ जाता है और ये बोलता है क्या तुम एक स्पाई हो। जिसके बाद हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि रे टीना के पास आया होता है। टीना बोलती कि तुम बहुत टाइम के बाद मेरे पास आए हो, आखिरकार तुम्हें क्या चाहिए? तुम्हें देखने से ऐसा लग रहा है कि तुम बहुत ज़्यादा ही जल्दी में हो। तो रे बोलता है कि मैं इतनी जल्दी में नहीं हूँ, मैं यहाँ पे तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहता, इसलिए मैं बाहर खड़े होके तुम्हारा जो है इंतजार कर लूँगा। तभी यहाँ पे टीना बोलती क्या तुम्हें देशद्रोही के बारे में पता चला है? तो रे बोलता है कि तुम्हें कैसे पता चला? तो टीना बोलती कि मुझे फील हुआ, आखिरकार वो कौन है?
है।
रे बोलते कि वो सेवन टीम का यहाँ पे जो है वाइस कमांडर है जिसका नाम जैक है। तो तुम बताओ कि आखिरकार हमें क्या करना चाहिए? तो यहाँ पे टीना बोलती करना क्या है, उसने गलती की है तो उसको जो है यहाँ पे पछताना पड़ेगा, इसके लिए उसको पे करना पड़ेगा।
और
टीना कहती कि चलो तैयार हो जाओ। जिसके बाद हम जैक को देखते हैं जो यहाँ बैठा होता है। तभी यहाँ पे जैक बोलते क्या वो बंदा जो है यहाँ पे हील हो गया है ना, आखिरकार रे इतनी जल्दी हील कैसे हो गया, तुमने तो उसके ऊपर तीर मारा था ना। तो बंदा बोलते कि मुझे माफ़ कर दीजिएगा, लेकिन मैंने उसकी पीठ पे तीर मारा था। तभी एक और डेमन इसके पास आता है और ये बोलता है कि रे को पता चल चुका कि आप ही धोखेबाज हैं और वो जो आपको ढूंढते हुए यहाँ पे जो आ रहा है। तो गोबलिंग बोलता है कि वो कितने ग्रुप को लेके आ रहा है। तो यहाँ पे दूसरा गोबलिंग बोलता है कि वो अकेले ही आ रहा है। तो जैक कह रहा है कि अगर वो अकेले आ रहा है तो हमें डरने की कोई जरूरत नहीं है। जिसके बाद ये पहुँच जाता है यहाँ पे रे के पास और ये बोलते हैं क्या तुम्हें सही में लगा कि तुम अकेले हमें हरा सकते हो? और हम देखते हैं कि पूरी टीम लेकर आया होता है। तो रे बोलते हैं कि इसका मतलब तुम जो यहाँ पे पूरी तैयारी से आए हो, वैसे तुम ही यहाँ पे जो देशद्रोही हो ना। जैक बोला कि भले ही मैं देशद्रोही हूँ लेकिन आखिरकार तुम मेरा क्या ही बिगाड़ लोगे, मेरे पास इतने सैनिक है कि तुम यहाँ पे मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। मेरे सारे सैनिक यहाँ पे तुम्हारे खून के प्यासे हैं और तुम अकेले ही फाइटिंग करने आ गए हो। तभी जो रे होता है वो इशारा करता है, इसके बाद ही बहुत सारे जो मीटियोर होते हैं वो जो होते हैं नीचे गिरने लग जाते हैं और वो सभी गोबलिंग्स को यहाँ पे दबाने लग जाते हैं।
जिस
और हम देखते हैं कि टीना ये हमला कर रही होती है। रे बोलते कि मैंने इसको छोटा मोटा हमला करने को बोला था लेकिन इसने तो बहुत बड़ा हमला कर दिया। यहीं पे हम जैक को देखते हैं जो यहाँ से भाग रहा होता है। तभी जो रे होता है वो इसके पीछे आ जाता है। जैक यहाँ पे डर जाता है और इस सैनिकों को बोलता है कि तुम लोग इसके ऊपर हमला करो। तो यहाँ पे रे सैनिक होता है उनसे जय लड़ रहा होता है और उनको जय ख़त्म कर रहा होता है।
जो
जिसके बाद हम गोबलिन को देखते हैं जो यहाँ भाग रहा होता है और ये बोलता है कि तुम लोग की जॉब यही है कि तुम लोग यहाँ पे जो है मेरे लिए टाइम खरीदो और मैं यहाँ पे जो है भाग सकूँ।
को
जिसके बाद ये जंगल में आ जाता है और यहाँ पे जा रहा होता है। तभी जो रे होता है वो इसके पीछे आ जाता है। तो गोबलिन बोलता है कि आखिरकार तुमको मेरे जो जगह है उसके बारे में पता कैसे चला, जबकि सिर्फ मैं ही यहाँ पे जो इस बात के बारे में जानता हूँ।
जब
और यहाँ पे ये कहते हुए गोबलिन सीधा जो है रे के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन रे भी इसके हमले को डिफेंड करता है और इसको जो है पकड़ लेता है। रे बोलते हैं कि देखो मैं तुमसे एक ही सवाल पूछूंगा कि तुम आखिरकार ये सब क्यों कर रहे हो। तो यहाँ पे जो गोबलिन होता है ये बोलता है कि असल में जो हमारी अभी डेमन लॉर्ड है वो जो है बहुत ज़्यादा ही बेकार है, वो बहुत ज़्यादा दयालु है इंसानों के प्रति। देखो यहाँ पे डेमंस का जो असली काम होता है वो क्या होता है कि वो इंसानों को मारेंगे, लेकिन वो यहाँ पे जो इंसान है उनको जो है छोड़ देती है बिना किसी कारण के। वैसे अगर तुम मेरे साथ मिल जाओ तो हम लोग मिल के यहाँ पे जो डेमन लॉर्ड है उसे जो है चेंज कर सकते हैं। तुम्हारी पावर और मेरा दिमाग यहाँ पे जो है सब कुछ चेंज कर सकता है। तो रे जो होता है इसके ऑफर को यहाँ पे मना कर देता है। तभी जो टीना होती है वो यहाँ पे आ जाती है और उस बंदे को देख रही होती है और सीधा इसके पास आ जाती है।
ये।
रे को बोलती कि तुम कितने नरम दिल के हो, तुम यहाँ पे इतने प्यार से पूछताछ करोगे तो ये बताएगा क्या। तभी हम देखते हैं कि गोबलिन के अंदर जहर फैलने लग जाता है। रे इसके ऊपर काफ़ी सारे मैजिक ट्राई करता है लेकिन कोई मैजिक भी काम नहीं करता। टीना बोलती कि ये जादू बहुत ज़्यादा ही हाई लेवल का, इसलिए यहाँ पे कोई जादू इसके ऊपर काम नहीं करेगा। जिसके बाद टीना बोलती कि देखो जैक, अब तो जो है तुम जाने वाले हो, अगर तुम मुझे नाम बता दो तो यहाँ पे हम जो है तुम्हारा बदला ले लेंगे। तो जैक नाम बताने वाला होता है उससे पहले ही ख़त्म हो जाता है। जिसके बाद यहाँ पे जो महारानी होती है वो बैठी होती हैं और यहाँ पे जो रे होता है वो आ जाता है। तो महारानी पूछती है कि आखिरकार तुम आज यहाँ पे कैसे आए हो। तो ये लोग जो है सारी बातों को ये बता देते हैं। तो यहाँ पे महारानी बोलती क्या तुम्हारे पास कोई प्रूफ है। तो यहाँ पे इनके पास कोई प्रूफ नहीं होता। अब दोस्तों ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। उम्मीद है आपको ये वीडियो भी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ comment कीजिए, क्योंकि आप लोगों का एक comment मुझे बहुत ज़्यादा ही मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ comment कीजिए। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।